नमस्कार, Asom Aditya से मैं काजल आप सभी का स्वागत करती हूं। आइए देखते हैं आज की पहली खबर। संसद के शीतकालीन सत्र के पहले ही दिन आज कृषि कानून को वापस ले लिया गया। लोकसभा और उसके बाद राज्यसभा दोनों ही सदनों में तीनों कृषि कानून वापसी बिल ध्वनिमत से पास हुआ।
संसद के शीतकालीन सत्र के पहले ही दिन आज कृषि कानून को वापस ले लिया गया। लोकसभा और उसके बाद राज्यसभा दोनों ही सदनों में तीनों कृषि कानून वापसी बिल ध्वनिमत से पास हुआ। कृषि कानून वापसी बिल को पहले लोकसभा में 12 बजे पेश किया गया, जिसे बिना चर्चा के 4 मिनट के भीतर पास कर दिया गया। वहीं विपक्ष चर्चा को लेकर इस पर अड़ा रहा। इसके बाद सदन को मंगलवार तक के लिए स्थगित कर दिया गया। लोकसभा के बाद दोपहर 2 बजे राज्यसभा में बिल पेश किया गया। वहां भी कुछ ही मिनट में इसे पास कर दिया गया। दोपहर 2 बजे जैसे ही उच्च सदन की कार्यवाही प्रारंभ हुई, वैसे ही केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने विधेयक को पेश करते हुए इसे पारित करने का प्रस्ताव रखा। राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि वो कृषि विधि निरसन विधेयक का स्वागत करते हैं और कोई इसके विरोध में नहीं है, क्योंकि ये किसानों का मुद्दा है। निरस्त किए गए तीनों कानूनों को काला कानून करार देते हुए उन्होंने कहा, 1 साल 3 महीने के बाद आपको ज्ञान प्राप्त हुआ और आपने कानूनों को वापस लेने का फैसला किया। इसी बीच तोमर ने कहा कि सरकार किसानों की भलाई के लिए ये तीनों कानून लेकर आई थी, लेकिन दुख की बात है कि वो किसानों को समझा नहीं सकी। विपक्षी सदस्यों के हंगामे के बीच ही विधेयक ध्वनिमत से पारित हुआ।
विधेयक खंड एक विधेयक सूत्र अधिनियम सूत्र विधेयक का पूरा नाम विधेयक का अंग बने। जो सदस्य इसके पक्ष में हाँ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष हुआ, हाँ वालों के पक्ष हुआ। प्रश्न एक अधिनियम सूत्र विधेयक का पूरा नाम विधेयक का अंग बने। मंत्री जी प्रस्ताव करेंगे विधेयक को पारित किया जाए। जाइए,
माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं विधेयक पारित किया जाए।
जाओ, आप जाइए, मैं चर्चा कराता हूं आपको। आप विधेयक वापस करने की मांग कर रहे थे ना, मैं चर्चा करा दूंगा विधेयक वापस पर पूर्ण चर्चा कराऊंगा। आप जाइए सीट पे। प्रश्न है कि विधेयक को पारित किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में हाँ गए, जो सदस्य विरोध में ना गए, मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष हुआ, हाँ वालों के पक्ष हुआ। प्रस्ताव स्वीकृत हुआ, विधेयक पारित हुआ। सभा की कार्रवाई मंगलवार, सभा की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है। धन्यवाद।
News desk report, Assam Aditya.
अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। डिब्रूगढ़ के जिलाधिकारी विश्वजीत पेगु ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए डिब्रूगढ़ जिले में 96% कोविड वैक्सीन प्रदान किए जाने की बात कही और साथ ही ये भी कहा कि फिलहाल जिले में कोविशिल्ड और कोवैक्सीन पर्याप्त रूप से मौजूद है।
dibrugarh जिलाधिकारी विश्वजीत पेगु का प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित। dibrugarh जिले में 96% कोविड वैक्सीन प्रदान की गई है। जिले के 7 विधानसभा केंद्रों में कुल 9 लाख लोगों को वैक्सीन की पहली और दूसरी डोज दी जा चुकी है। बाकी 4% लोगों को घर घर जाकर हर घर दस्तक अभियान के हिस्से के रूप में कोविड वैक्सीन प्रदान की जाएगी। उपायुक्त ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये उल्लेख किया कि फिलहाल जिले में कोविशिल्ड और कोवैक्सीन पर्याप्त रूप से मौजूद है। गौरतलब है कि dibrugarh के ख्वांग में ग्रामीण किसानों को खेतों में जाकर भी स्वास्थ्य कर्मियों ने टीके लगवाए हैं। जनता के बीच वैक्सीन को लेकर जागरूकता फैलाने के लिए जिले में स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन ने हाल ही में विभिन्न कार्यक्रम लागू किया है।
আৰু এই 29 তাৰিখৰ পৰা 5 তাৰিখৰ ভিতৰত আমি যিসকল ভেকচিন ল'বলৈ ৰৈ গৈছে সেইখিনিক আমি ইতিমধ্যে আমি ভেকচিন দিয়াৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰা হ'ব। আৰু আমাৰ ইতিমধ্যে প্ৰায় 100ৰ ওপৰত আমাৰ টীম গঠন কৰি দিয়া হৈছে আৰু এই 100টা টীমে আমাৰ সমষ্টি ৱাইজ, চাৰ্কল ৱাইজ তেওঁলোকে ভাগ কৰি দিয়া হৈছে আৰু তেওঁলোকে ঘৰে ঘৰে গৈ যিসকল ভেকচিন ল'বলৈ ৰৈ গৈছে তেওঁলোকে ভেকচিন দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব। আমি আমাৰ যিটো ভোটাৰ, টোটেল ভোটাৰৰ পৰা আমি যিখিনি প্ৰবেবল বেনিফিচিয়াৰিজ ওলাইছোঁ, প্ৰায় আমাৰ 8,77,000 আমি ভোটাৰ আছে প্ৰবেবল বেনিফিচিয়াৰিজ বুলি ধৰি লৈছোঁ। তাৰে ভিতৰত আমি প্ৰায় 8,47,000 মান আমি ইতিমধ্যে দিয়া হৈছে আৰু প্ৰায় 40,000 মান আমাৰ এতিয়াও দিবলৈ বাকী আছে বুলি আমি ধৰি লৈছোঁ। আৰু এই 40,000 প্ৰায় 7টা সমষ্টিত যদি ভাগ কৰি দিওঁ, আমি প্ৰায় 7,000 8,000কৈ আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিত আমাৰ ইতিমধ্যে দিবলৈ বাকী আছে।
ষ্ট্ৰেটেজিটো কেনেকুৱা কৰিছে ছাৰ?
ষ্ট্ৰেটেজিটো আমি চাৰ্কল ৱাইজ, আমি LAC wise আমি ভাগ কৰি দিছোঁ আৰু তাতে টীমসকল থাকিব, আমাৰ ভেকচিন ভেৰিফাইং টীম থাকিব আৰু লগতে আমাৰ ভেকচিন দিয়াৰো মানে আমাৰ হেল্থৰ যিখিনি টীম থাকে, ভেকচিন দিয়াৰ টীম থাকিব, তেওঁলোকে ঘৰে ঘৰে গৈ যিসকল লেফ্ট আউট হৈ আছে, যিসকল এতিয়ালৈকে লোৱা নাই, তেওঁলোকক প্ৰত্যেকটো ঘৰত, প্ৰত্যেকজনৰ ঘৰত গৈ পেলাই ভেকচিন দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব। আনকি ইতিমধ্যে আমি এটা ফটো পাইছোঁ য'ত কাম কৰিবলৈ মানে খেতি পথাৰত গৈ ধান কটা মানুহকো গৈ পেলাই আমি ইতিমধ্যে no one should be left out of this vaccination process. আৰু 5 তাৰিখৰ ভিতৰত আমি 100% ভেকচিনেশ্যন কৰাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা কৰিম।
News desk report, Asom Aditya.
Merapani police और CRPF ने कल रात को करीम अली नामक एक व्यक्ति के घर पर छापा मारकर भारी मात्रा में ड्रग्स बरामद किया है। खबरों के मुताबिक ये ड्रग्स नागालैंड में सप्लाई करने के लिए रखा गया था।
assam पुलिस द्वारा ड्रग्स के खिलाफ की गई कार्रवाई के बीच merapani में कुछ आपराधिक रैकेट लगातार मादक पदार्थों की तस्करी जारी रखे हुए थे। merapani की फॉरेस्ट ब्लॉक के एक किराए के मकान में छापेमारी के दौरान ये जानकारी प्रकाश में आई है। करीम अली नाम के ड्रग्स सप्लायर के मकान के फर्श, किचन, अलमारी, यहां तक कि जमीन के नीचे दबा हुआ भी मिला एक के बाद एक ड्रग्स का पैकेट। गौरतलब है कि रविवार की रात स्थानीय लोगों की मदद से merapani पुलिस ने करीम अली के घर से भारी मात्रा में ड्रग्स जब्त की थी और आरोपी करीम अली भागने में कामयाब रहा था। पुलिस और CRPF ने फिर से रात को करीम अली के किराए के मकान पर छापा मारकर ड्रग्स बरामद किए हैं। पुलिस ने अपनी जांच जारी रखते हुए ये बताया कि इन ड्रग्स को नागालैंड में सप्लाई करने के लिए रखा गया था।
হয়, তাৰপিছত আকৌ আমি খবৰ পালোঁ যে আৰু থাকিব পাৰে। তাৰপিছত আমি তেওঁলোকৰ ঘৰত চাৰ্চ কৰিলোঁ উইথ প্ৰপাৰ প্ৰচিডিঅ'ৰ ফ'ল' কৰি পেলাই চাৰ্চ কৰোঁতে তেওঁলোকৰ ঘৰৰ ভিতৰৰ পৰা আৰু দুটা পেকেট উদ্ধাৰ হ'ল। গতিকে বৰ্তমান এইখিনিয়ে পাইছোঁ। আপোনাৰ টোটেল সেইখিনি আমি এতিয়া হিচাপ কৰিমগৈ গৈ পেলাই, দুটা পেকেটত যিমান আছে, তাৰপিছত সেইটো আপোনালোকক জনাম কিমান আছে সংখ্যাটো।
merapani से सुनील बोरा की रिपोर्ट, asom Aditya.
और अब समय है देश दुनिया के इतिहास में आज यानी कि 29 नवंबर की तारीख पर दर्ज अन्य महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में बताने की।
आज के दिन सन 1759 में दिल्ली के बादशाह आलमगीर द्वितीय की हत्या हुई थी। 1775 में सर जेम्स जे ने अदृश्य स्याही का आविष्कार किया था। 1889 में बेंगलुरु के लालबाग गार्डन में ग्लास हाउस की आधारशिला रखी गई थी। 1899 में Spanish football club FC Barcelona का गठन आज ही के दिन हुआ था। 1949 में पूर्वी जर्मनी में यूरेनियम खदान में विस्फोट से 3700 लोग मरे थे। 1961 में दुनिया के पहले अंतरिक्ष यात्री यूरी गागरिन भारत आए थे। 1963 में कनाडा का एक जेट विमान उड़ान भरने के कुछ मिनटों बाद ही दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इस भयावह दुर्घटना में विमान में मौजूद सभी 118 लोग मारे गए थे। 1970 में हरियाणा 100% ग्रामीण विद्युतीकरण का लक्ष्य पाने वाला पहला भारतीय राज्य बना था। 1989 में तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने इस्तीफा दिया था। 1993 में उद्योगपति जहांगीर रतनजी दादाभाई टाटा का निधन हुआ था। 1999 में महाराष्ट्र के नारायण गांव में विश्व का सबसे बड़ा मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप खुला था।
2006 में पाकिस्तान ने मध्यम दूरी वाले मिसाइल हथ 4, जिसे शाहीन 1 भी कहा जाता है, उसका सफल परीक्षण किया था। 2007 में जनरल अशरफ परवेज कियानी ने पाकिस्तानी सेना के प्रमुख की कमान संभाली थी। परवेज मुशर्रफ ने असैनिक राष्ट्रपति के रूप में अगले 5 वर्ष के लिए शपथ ग्रहण की थी। 2008 में 60 घंटे ऑपरेशन के बाद कमांडो ने मुंबई को आतंकियों से मुक्त कराया था। और आज ही के दिन सन 2008 में भारतीय मुक्केबाज मैरी कॉम ने 5वीं महिला AIBA world boxing championship जीती थी।
आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए asom aditya. नमस्कार।